ताधरादे दोस्तों, Welcome to my channel, स्वागत है आपके अपने चैनल, देखा की दुनिया में फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, सुबा में जटपट बनने वाली, खाने में टेश्टी और बहुत जादा हेल्दी लंच बॉक्स बनाने की रेसिपी, अगर आप से बना कर देंगे, तो टीफिन पूरा फिनिश करके बच्चे आएंगे, तो चलिए इस हेल्दी से रेसिपी को बनाना सुरू करते हैं, इसके लिए मैंने यहां पर लिया है इडली का बैटर, इडली का बैटर किस तरह से बनाया है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स म डाल देना है, नमक यहां पी स्वात के अनुसार, अभी दोनों चीज़ों को यहां पी मिक्स कर लीजिए, इडली का बैटर और नमक यहां पे अच्छे से एकदम से मिक्स हो गया है, अभी इस और भी ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए मैंने यहां पर लिया है थोड़े स जाहें तो डाल सकते हैं, अभी गैस को कर लीजिए, और तवा गर्म होने के लिए रख दीजिए, अभी तबे के उपर डाल देना है तेल, अभी तेल को कोई भी कपड़ा या टीसू पेपर से इस तरह से पोच लीजिए, अभी इडली बैटर को बसमें इस तरह से डाल देन है, अभी इसमें डाल दीजिए, कटे हुए सबजियों को, और गैस कपले में यहां पे लो रखना है, आप चाहें तो इसमें कॉर्न पनीर भी एड़ कर सकते हैं, अगर आज की रेसिपी आपको जरा सा भी अच्छा लगी तो दीजिए अपना धेर सारा प्यार लाइक और से कभी कभी होता है कि बच्चे सबजी बिल्कुल नहीं खाते हैं, लेकिन अगर आप इस तरह से बना कर देंगे तो बच्चे सबजी भी खाएंगे और यह बहुत जादा हेली भी है, अभी लो फ्लेम पे बसी से 30 से 40 सेकंड के लिए यहां पे ढग देना है, अभी उपर से ड दवा भी देंगे, इस तरह से सभी को यहां पे पलट दीजिए, अभी दूसरे साइट से भी इसे अच्छे से से शेक लेना है, शिर्फ ध्यान इतना देना है कि यह जलेना और गैस का फ्लेम आप अपने हिसाब से अरजश्ट कर सकते हैं, अभी दूसरे साइट से इसे हमने यहां पे अच्छे से से शेक लिया है, बस इस तरह से फिर से हमें पलटे से इसे पलट देना है, और यह बनकर यहां पे बिल्कुल रेडी हो गया है, और बच्चों को बहुत जादा पसंद आता है क्योंकि यह छोटे छोटे बनाते हैं, तो बच्चे बहुत खुस होकर इस आप चाहें तो यहां पे फ्रेस फ्रूट्स भी दे सकते हैं, और जब कभी भी आप पराठा पूरी देते हैं, तो नीचे में इस तरह से पेपर जरूर बिछा दीजी, नहीं तो होता क्या है कि नीचे वाला पाठ जो गीला हो जाता है, फिर बच्चे उसे खाना नहीं चाह आईए, तो देखा आपने इसे बनाना कितना आसान है, सुबा की भागदोर में आप इसे जटपट बना कर बच्चों को दे सकते हैं, तो बस इस तरह से बनाईए, और कैसा बनाए मुझे कॉमेंट करके जरूर बताईए, और रेसिपी अच्छा लगी, तो लाइक, सेर और स